हाई, आजकल हम सब mutual funds के बहुत ads देखते हैं और सोचते हैं कि mutual funds ठीक हैं या नहीं वेलकम तू आन्यू सीरीज लर्न विट अप स्टॉक्स यहां हम investing को simple और easy बना देंगे चाहे आप सोच रहे हों invest करने का stocks में, mutual funds में, digital gold में, IPO में या real estate में यहां मिलेगी आपको सब की knowledge और आज हम discuss करने माले हैं mutual funds के बारे में सबसे बड़ा डर लोगों को ये रहता है कि mutual fund में loss हो गया तो, मेरा पैसा डूब गया तो क्योंकि share बजार को तो हमारी फिल्मों ने ना बहुत बदनाम किया हुआ है तो यहां मैं आपको बताता हूँ कि 300 से 400 equity schemes होंगी जहां आप पैसा लगा सकते हैं अब बात करते हैं mutual fund का concept क्या है वो कैसे work करता है और आपको सही mutual fund आखिर choose कैसे करना है उसमें invest कैसे करना है तो generally हम सब mutual funds में invest करते हैं तो हमें ना यह लगता है कि यह हम सिर्फ share बाजार में निवेश कर रहे हैं बट ऐसा नहीं है हम mutual funds के थुरू gold में, real estate में, debt instruments में और equity में भी invest कर सकते हैं तो यह चारों में आप MF के जरीए invest कर सकते हैं लेकिन ज़ादा तर जब mutual fund के risk और return की बात होती है तो लगता है कि risk ज़ादा है, volatility ज़ादा है, तो return भी ज़ादा ही होगा तो यह सारी चीजों की बात होती है equity के context में याने share बाजार में जो mutual fund पैसा लगाते हैं उनके context में तो mutual fund को सही से समझने के लिए सबसे जरूरी है कि आप share बाजार क्या है उसे समझ लीजी तो जैसे कि हमने पहले share बाजार के context को समझ ही लिया है तो अब share बाजार में invest करने के ना तीन तरीके होते हैं पहला होता है कि आप खुद research करें, कौन सा share अच्छा है और बुरे हैं और खुद अपने लिए shares को pick करें उसमें advantages तो यह है कि आप किसी और की पसंद पे depend नहीं होते आपको किसी को fees देनी ही नहीं है disadvantage यह है कि यह बहुत time taking है बहुत time लगता है अच्छे shares ढूंडने में जो की undervalued भी हो और इन्हें कैसे ढूंडना है उसकी knowledge भी होनी चाहिए second तरीका होता है कि आप किसी research analyst या investment advisor की मदद लेने इसमें advantage यह है कि आपको time नहीं देना research में आप अपने advisor या analyst पे dependent रहते हैं और disadvantage यह है कि investment करनी तो आपको है एक advisor आपको सिर्फ बता सकता है कि आपको यहाँ यहाँ invest करना है और उसके बदले में वो आपसे एक fee लेगा but eventually invest आपको करना है तीसरा तरीका है mutual fund का mutual fund के जरीए भी आप share बजार में पैसे लगा सकते हैं जिसमें कि आपको जादा time नहीं देना होता जिसमें आपको regular tracking नहीं करनी होती fees भी काफी कम रहती है और आपको stock picking की knowledge की जरूरत बिलकुल नहीं है आपको बस एक अच्छा fund select करना है तो अब जबकि आपने जान लिया है कि mutual fund का basic purpose क्या है वो purpose है खास करके एक equity fund का कि आपको share में exposure देना आपके पैसो को share बजार में लगाना अब जानते हैं कि mutual fund काम कैसे करता है अब अगर आपको 20,000 लगाने हैं और आप खुद ही invest करना चाह रहे हैं या फिर advisor के थूँ invest करेंगे और उसने आपको बोल दिया कि MRF या page industries या किसी और company का share ले लो तो वो एक share ही ना 20,000 के उपर का होता है अब आपको तो लगाना ही 20,000 है तो आप कैसे खरीदेंगे उस share को आप नहीं खरीद पाएंगे तो ये एक problem है direct या फिर advisor के थूँ जाने में लेकिन mutual fund क्या करता है mutual fund आप से 500 लेगा किसी और से 500 लेगा और ऐसे ही 100 लोगों से 500 ले लिया अब उसके पास 50,000 रुपए आ गए अब उसने 2 share खरीद लिये page industries के तो अगर आप अकेले होते और आप page industries का share लेना चाहते तो आप नहीं खरीद सकते थे अब आपके जैसे 100 लोग हो गए तो सब ने मिलके page industries के 2 shares खरीद लिये अब लोग 100 हैं लेकिन shares 2 हैं तो वो shares को बाटेंगे कैसे तो mutual fund company आपको directly shares ना देके अपनी scheme के units दे देता है याने कि मान लीजिए 25,000 के 2 shares खरीदे गए तो 50,000 का total investment हुआ अब 100 लोगों ने वो पैसा लगाया था तो आपको वो fund 500,500 का एक unit दे देगा ताकि आप सब collectively मिलके वो 2 shares के ना आपस में co-holders बन जाए तो mutual fund ये काम करता है कि थोड़े पैसे में आपको ज़ादा company में invest करने का मौका मिल जाता है जब आप direct निवेश करते हैं तो ऐसा आप नहीं कर पाते अब ये mutual fund करता कैसे है वो एक fund management company बनाता है जिसे हम AMC कहते हैं वो company एक fund को launch करती है और फिर लोगों से पैसे मांगती है कि हमने एक multi-cap fund launch किया है याने कि multi-cap मतलब अलग-अलग sizes की companies में invest करती है छोटी company, बड़ी company, हर तरह की company में फिर जो लोग भी interested होंगे आपके, मेरे जैसे और भी बहुत सारे लोग कोई 500, कोई 1000, कोई 10,000 तो कोई 20,000 उस AMC को दे देगा ऐसे करके जितना पैसा इखटा हुआ उसे कहते हैं AUM याने की asset under management total पैसा तो मान लीजिए आपने 22,000 सबसे लिए और 50 लोग थे तो 1,000,000 का AUM याने asset under management आया अब वो AMC एक fund manager appoint करती है जो की एक expert होता है shares को pick करने में तो वो अब इन 1,000,000 रुपियों को कहां कहां invest करना है इसकी एक strategy बनाएगा 10,000 किसी share में 5,000 किसी और share में ऐसे करके वो 1,000,000 रुपे को invest कर देगा share बजार में और आपको मिल जाएंगे उस mutual fund scheme की units तो ये था mutual fund का basic concept mutual याने shared तो जैसे हम कई बार hostel में shared room में रहते हैं mutual fund भी एक ऐसा fund है जहां सब का पैसा share होके एक pool बन रहा है और वो pool के पैसे से वो लोग shares लेते हैं ये simple concept है mutual fund का आप ना थोड़ा जान लेते हैं कि mutual fund के advantages और disadvantages क्या है पहला advantage है थोड़े पैसे में जादा diversification अगर आप 2-4,000 रुपे लगाना चाह रहे हैं तो आप जादा shares नहीं खरीद पाएंगे लेकिन mutual fund में क्योंकि सब का पैसा pool होता है और फिर वो बहुत सारी companies में लग रहा है तो आपको 2,000 में भी हो सकता है 50 companies में आपका पैसा divide हो जाए जो directly आप कभी लगा नहीं पाते तो थोड़े पैसे में जादा companies में exposure मिलता है जादा diversification मिलता है Second, इसका advantage है कि एक expert है जो आपके पैसे को manage कर रहा है अगर आप खुद अपने 2,000 रुपे किसी एक expert को बोलेंगे कि मेरे लिए लगा दो तो वो expert बोलेगा कि आपके पास सिर्फ 2,000 है 2,000 से जादा तो मेरी fees ही है मैं उससे जादा रुपे तो खुद ही ले लेता हूँ ऐसे मैं आपको advice कैसे दूँ लेकिन mutual fund में आपके जैसे 1000 लोग मिलके उसकी fees दे रहे हैं वो भी बहुत सस्ते दाम पे तो आपको fund manager का expertise मिल जाता है और fund management के expertise के charge को कहा जाता है expense ratio याने कि होता ये है कि अगर आप mutual fund में 100 लगा रहे हैं तो उस 100 रुपे में से roughly ये हर scheme पे depend करता है लेकिन roughly 98 या 99 रुपीज ही आपकी उस scheme में लगता है और एक या 2 रुपे के बीच company रख लेती है उसे कहते हैं expense ratio तो ये expense ratio जितना कम होगा उतना आपके लिए अच्छा है तीसरा advantage हो गया कि आपने एक बार पैसा लगा दिया फिर वो mutual fund उस पैसे से shares खरीता बेचता अपने आप करता रहेगा आपको बार-बार transaction की जरूरत नहीं पड़ती तो आप अपनी जिंदगी अराम से जी सकते हैं बिना ये चिंता किये कि कौन सा share buy करना है कौन सा sell करना है fourth advantage आपने SIP के बारे में सुना होगा एक बार bank में mandate set कर दीजिए कि आपने account से हर मन्त 1000 रुपे, 2000 रुपे या 5000 आप जितना चाहें उतना cut होते रहे और scheme में आगे लगते रहे तो हर मन्त भी आपको manually कुछ नहीं करना है SIP आपने डाल दिया salary में आप जितना बचाते हैं उसे invest अपने आप करते रहे automatic आपके bank से cut हो जाएगा आप जब चाहें SIP रोक सकते हैं जब चाहें उसे बढ़ा सकते हैं कम कर सकते हैं आपको आज तक किसी ने पूरी बात बताई ही नहीं कुछ ने आधी जानकारी के साथ बोल दिया कि active funds बेटर हैं जबकि ऐसा बिलकुल नहीं है आखिर वो क्या ऐसी चीज है जो मुझे index funds के बारे में नहीं पसंद और उसके बाद इस वीडियो की end की और बढ़ते हुए कि active funds में भी सब कुछ अच्छा नहीं होता प्रॉब्लम तो active funds में भी है और कैसे आप सही fund आपके लिए सेलेक्ट कर सकते हैं इस वीडियो के end तक आप खुद सही fund सेलेक्ट कर पाएंगे तो index fund को लेके चर्चा एकदम से तेज हुई पिछले एक-दो सालों में जब Warren Buffett ने ये कह दिया कि passive funds एक अच्छा investment option है तो इंडिया में भी इसमें inflow बहुत तेजी से बढ़ रहा है ये अच्छा है या बुरा है तो देखिए ऐसे blank statement देना गलत होगा कि ये अच्छा है या बुरा लेकिन index fund को हमें इंडिया के context में समझना होगा और Warren Buffett जिस देश में रहते हैं उस context में समझना होगा Warren Buffett ने जब कहा कि index fund अच्छे हैं तो उसका पहला reason क्या था? वो था कि European and American country में stock market बहुत efficient है वहाँ जादा तर लोग stock market में invest करते हैं इसलिए वहाँ undervalued stocks ना जल्दी से मिलते नहीं fund managers के लिए ये बहुत मुश्किल है कि वो वहाँ के index को beat कर सकें इसलिए इतनी महनत करने से better है कि आप index fund में invest कर लीजिए और index जितना यानि जैसा इंडिया में sensex है तो sensex जितना return आपको मिलता रहे ये पहला reason था अगर आप एक active multi-cap fund लेते हैं तो multi-cap fund में आपको large, mid, small cap हर तरहां का allocation मिल जाता है तो fund manager ये decide कर सकता है कि कौन सा और कितना पैसा कौन से asset class में लगाना है अब हम discuss करते हैं SIP करना चाहिए या lump sum और ये दोनों काम करते कैसे हैं हम ये भी जानेंगे कि how to invest and सही mutual fund select कैसे करना है mutual fund में invest करते वक्त ये सवाल हमारे मन में सबसे जादा आता है किसी भी निवेश में अच्छा पैसा कमाने के लिए आपको दो अच्छी चीज़े करनी होती है पहला सही जगह निवेश करना होता है और दूसरा सही वक्त पे निवेश करना होता है सही जगह निवेश करने की problem तो mutual fund में invest करके solve अपने आप हो जाती है अब बात आती है कि सही time पे invest करने की क्योंकि mutual fund ये decide नहीं करता है कि आपको कब invest करना है उन्हें तो आपके पैसे चाहिए होते हैं बट ये decision आपका होता है कि आपको कब invest करना है हर time market में enter होने का सही time तो नहीं होता lump sum invest करने में market timing का बहुत बड़ा role होता है अगर गलट time पे invest कर लिया तो return कम हो सकता है अगर अच्छे time पे invest कर लिया तो returns बहुत अच्छा भी हो सकता है लेकिन कोई भी market को सही time पे judge नहीं कर पाता कोई ये precisely नहीं कह सकता कि कहां से market उपर जाएगा और कहां से नीचे ये predict करना ना बहुत बहुत मुश्किल है कब पैसा लगाएं इस सवाल का जवाब सही सही कोई नहीं दे सकता तो क्यों न ये सवाल को हटा ही दिया जाए कैसे SIP के थूँ SIP का यही benefit है कि आप हर month fixed amount invest करते हैं तो market उपर हो या नीचे उससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हर month पैसे लगते हैं तो वो balance out हो जाता है market के ups and downs की चिंता करने की जरूरत ही नहीं पड़ती अगर हाँ तो इसे like जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों और family members के साथ share करना बिलकुल मत भूलिएगा और हर एक नए वीडियो की notification और upstocks की latest updates के लिए आप इस channel को subscribe जरूर कर लीजिएगा